हेलो फ्रेंड्स, गुरुड पुरान के अनुसार, शरात करने के फाइदे और नहीं करने के नुकसान चुरूर जानिए वीडियो शुरू करने से पहले करना है मेरे चैनल को सब्सक्राइब सब्सक्राइब के साथ एक गंटी है जिसे प्रेस करें ताकि कोई भी इंपोर्टेंट वीडियो मिस ना हो दो फ्रेंड्स, गुरुड पुरान में आता है कि समय नुसार शरात करने से ही कुल में कोई दुखी नहीं रहता पित्रों की पूजा करके मनुश्य आयू, पुत्र, यश्च, स्वरक, कीति, पुष्टी, बल, शेयम, पशून, सोख्य, धन, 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 प्रापत करता है देव कार्या से भी पित्र कार्या का विशेश महतर है देवताओं से पहले पित्रों को परसंद करना अधिक कल्यान करी है जो लोग शराद नहीं करते, उनके पित्र ऐसन तुष्ट रहते हैं तथा उनके घर में सुख, शान्ती वे सम्रदी की कमी आती है बिमारियां यह सब होता है इसलिए अच्छी संतान रस्वास्ते के लिए भी पित्र शराद करना चाहिए जो शराद करता है और दूसरों की बढ़ाई करता है उसको दूसरे लोग कुछ देते हैं तो देने वाले को पुन्य हो जाता है, अनंध हो जाता है शराद में जब तूसरी के पत्तों का उपयोग होता है तो पित्तर तरप्त रहते हैं और विश्नुलोग को चले जाते हैं बड़े तरप्त होते हैं तो बड़ा आशिरवाद है मैं तो तूसरी का हर दम शराद के दिनों में प्रयोग करती हूँ आईज आप भी मुझे जुरूर कोमेंट करके बताएं कि शराद के भोजन में आप भी तूसरी का प्रयोग करती हूँ ये थे शराद करने के फाइदे और नहीं करने के नुकसान आईज फोर वर्ची वीडियो